हेलो, इस वीडियो में आज हम सीखेंगे रिव्यू टैब के अंदर comments, इसका काम क्या होता है। तो comments डॉक्यूमेंट के अंदर जो हम नोट ऐड करते हैं उसको comment कहा जाता है। तो इसको समझने के लिए हम क्या करते हैं, जैसे ये हमारे पास यहाँ पे डेटा दिया गया है, ये देखो यहाँ पे डेटा है, यहाँ पे ये देखो जैसे ये पेन ड्राइव ये लिखे हुए हैं, ये कीबोर्ड ये लिखा हुआ है, ये माउस ये लिखा हुआ है, ये 900 यहाँ पे लिखा हुआ है। तो 900 यहाँ पे हम comment लगा सकते हैं। जैसे यहाँ पे हमने क्लिक किया, ये देखो क्लिक किया, क्लिक करने के बाद अब हम यहाँ पे नोट लगाएंगे। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे रिव्यू टैब पे जाएंगे, इसके बाद यहाँ पे comments ग्रुप में जाएंगे और ये सबसे पहला यहाँ पे दिया हुआ है न्यू comment. तो हम क्या करेंगे, इसमें comment लगाएंगे। तो यहाँ पे न्यू comment पे क्लिक करेंगे। ये देखो न्यू comment पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे नोट लिखने के लिए आ जाएगा। तो यहाँ पे हम कुछ भी लिख सकते हैं, जैसे यहाँ पे लिखेंगे pen drive price, pen drive price, ये हमने यहाँ पे comment लगा दिया। इसके बाद सपोज करो हम ये कीबोर्ड है, यहाँ पे comment लगाएंगे। तो यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पे न्यू comment पे जाएंगे, यहाँ पे न्यू comment पे क्लिक किया। तो न्यू comment पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे नोट लिखने के लिए आ जाएगा। जैसे यहाँ पे लिखेंगे हम कीबोर्ड प्राइस, कीबोर्ड, ये कीबोर्ड प्राइस हमने यहाँ पे लिखा। इसके बाद एक और comment लगाएंगे, जैसे सपोज करो ये माउस है 400 का, ये 400 पे हम यहाँ पे comment लगाएंगे। तो फिर हम यहाँ पे न्यू comment पे जाएंगे, न्यू comment पे जाने के बाद यहाँ पे नोट लिखने के लिए आ जाएगा। यहाँ पे लिखेंगे हम माउस प्राइस, माउस प्राइस, ये हमने इसके लिए comment लगाया। जहाँ जहाँ पे comment लगे हुए हैं वहाँ पे इस कलर में आ जाएगा। ये देखो यहाँ पे रेड कलर में आया हुआ है, यहाँ भी आया हुआ है, यहाँ भी आया हुआ है। तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पे comment लगे हुए हैं। अगर हम ये देखना चाहते हैं, ये देखो यहाँ पे माउस लाते ही यहाँ पे comment शो होगा। इसके बाद यहाँ पे comment लगा हुआ है, ये देखो यहाँ पे, इसके बाद यहाँ पे लगा हुआ है। जैसे ही हम माउस को हटा रहे हैं यहाँ से, तो ये देखो ये comment चला जा रहा है। अगर हम ये चाहते हैं कि ये जो comment है यहाँ पे रहे, तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद यहाँ पे शो हाइड comment यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया, तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो जैसे ही हम यहाँ पे बाहर कहीं पे क्लिक करेंगे ये नहीं जाएगा। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया तो ये यहाँ पे रहेगा। इसके बाद ये देखो सेकंड पे क्लिक किया तो ये भी चला जा रहा है। अगर हम इसको भी यहाँ पे शो करवाना चाहते हैं, ये देखो यहाँ पे क्लिक किया हमने इस comment के ऊपर और फिर यहाँ पे शो हाइड comment यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो यहाँ पे ये comment आ जाएगा। इसी हिसाब से हम यहाँ भी comment को यहाँ पे शो करवाना चाहते हैं, तो यहाँ पे 400 यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद शो हाइड comment यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये देखो यहाँ भी ये आ जाएगा। तो इस तरह से अगर हम चाहते हैं कि ये comment साथ में दिखाई भी दे तो हम यहाँ पे जाके शो हाइड comment पे जाके इसको यहाँ पे शो करवा सकते हैं। अगर हम ये चाहते हैं कि ये जो comment है ये सभी एक साथ चले जाएं तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे, इसके बाद शो ऑल comment यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया तो ये यहाँ से सभी यहाँ पे जो comment यहाँ पे सामने दिखाई दे रहे थे ये सभी चले गए। इन सभी को देखना चाहते हैं तो फिर इसी के ऊपर क्लिक करेंगे शो ऑल comment, तो ये सभी आ जाएंगे। ये देखो यहाँ पे ही क्लिक किया तो ये सभी आ गए। अगर सभी एक साथ हटाने हैं तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे शो ऑल comments यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से चले जाएंगे। तो सभी को देखने के लिए और सभी को हाइड करने के लिए हम शो ऑल comment के ऊपर ही क्लिक करेंगे। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया आगे, यहाँ पे फिर क्लिक किया, ये चले गए। तो इस तरह से हम यहाँ पे सभी comments को देख सकते हैं और सभी comments को हाइड भी कर सकते हैं। अगर हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये देखो यहाँ पे हमने क्लिक किया और यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे दिया गया है नेक्स्ट, प्रीवियस और डिलीट। तो जब हम यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे comment आ जाएगा। ये देखो ये comment यहाँ पे लगा हुआ है। अगला देखना चाहते हैं तो फिर हम यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। ये देखो नेक्स्ट पे क्लिक किया, ये अगला दिखाई देगा। इससे अगला देखना चाहते हैं फिर नेक्स्ट पे क्लिक किया, ये इससे अगला दिखाई देगा। अगर पिछला देखना चाहते हैं comment कि पिछला comment इससे पिछला कौन सा लगा हुआ है, तो हम यहाँ पे प्रीवियस यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो इससे पीछे कौन सा comment लगा हुआ है, हम यहाँ पे क्लिक करेंगे प्रीवियस। ये देखो इससे पीछे ये comment लगा हुआ है। तो इस तरह से अगर हमने अगला comment देखना है या पिछला comment देखना है तो इसके लिए हम यहाँ पे प्रीवियस और नेक्स्ट कमांड यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद अगर हम ये चाहते हैं कि ये जो comment हमने यहाँ पे लगाए हुए हैं ये सभी यहाँ से डिलीट हो जाए, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो यहाँ पे comment लगा हुआ है, यहाँ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे डिलीट पे क्लिक करेंगे। ये देखो डिलीट पे क्लिक किया, डिलीट पे क्लिक करते ही यहाँ से comment हट जाएगा। ये देखो यहाँ पे रेड आ रहा था, यहाँ से हट गया। इसके बाद यहाँ से भी comment को हटाना चाहते हैं, यहाँ पे क्लिक किया, इसके बाद डिलीट पे क्लिक किया, ये देखो यहाँ से भी comment हट गया। इसके बाद ये लास्ट है, यहाँ पे comment लगा हुआ है, इसको भी हटाना है तो हम यहाँ पे डिलीट पे क्लिक करेंगे तो ये देखो यहाँ से भी ये comment हट गया। एक तो comment हम यहाँ से लगा सकते हैं न्यू comment पे जाके। अगर हमने ऐसा नहीं करना है तो हम comment को ऐसे भी लगा सकते हैं, जैसे यहाँ पे ये 900 यहाँ पे comment लगाना है, इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे। ये देखो राइट क्लिक किया, राइट क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे नीचे यहाँ पे दिए गया है insert comment, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद जैसे यहाँ पे लिखा हमने pen drive price, pen drive price, ये पेन ड्राइव प्राइस हमने यहाँ पे लिखा।
तो ये comment हमने लगा दिया। तो लगाने के बाद ये देखो ये comment लगा हुआ है। लगाने के बाद अगर हम ये चाहते हैं कि यहाँ पे कुछ एडिट करें तो इसी के ऊपर हम राइट क्लिक करेंगे। ये देखो यहाँ पे हमने इसके ऊपर राइट क्लिक किया और यहाँ पे दिया गया है एडिट comment, तो यहाँ पे क्लिक किया। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम कुछ भी एडिट कर सकते हैं, जैसे यहाँ पे पेन ड्राइव प्राइस, इसके बाद यहाँ पे लिखेंगे 900, ये लिखा। तो ये देखो यहाँ पे ये एडिट होके आ जाएगा। ये यहाँ पे क्लिक किया, ये देखो यहाँ पे एडिट होके आ गया है पेन ड्राइव प्राइस 900। इसके बाद अगर हम ये चाहते हैं कि ये जो comment लगा हुआ है इसको यहाँ से हटाएं तो इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे डिलीट comment, ये देखो डिलीट किया तो यहाँ से ये comment डिलीट हो जाएगा। तो इस तरह से हम यहाँ पे comment का यूज़ कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने रिव्यू टैब के अंदर comments के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।